हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो आज मैं फिर से आप सभी के बीच अपनी एक रेसिपी लेकर आई हूँ। देखिए मैं इडली किस तरीके से फ्राई करती हूँ, आज मैं आप सभी के साथ शेयर करूँगी अपना तरीका। तो मैं इडली फ्राई कर रही हूँ आज और इसकी रेसिपी मैं आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ। तो पूरी वीडियो देखिएगा, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, लास्ट तक बने रहिएगा। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और कमेंट कीजिएगा। तो सबसे पहले मैंने इडली ले ली है। देखिए इडली को मैंने चार पीस में काट लिया है। एक इडली में से मैंने चार पीस किए हैं। ये देखिए इस तरीके से मैंने इडली को काट लिया है। ये मैंने पत्ता गोभी ले ली है, बिल्कुल पतली पतली लंबी लंबी काट ली है मैंने इसको। और ये ले लिया मैंने शिमला मिर्च, दो शिमला मिर्च ली है मैंने, इनको भी बिल्कुल बारीक बारीक पतली पतली लंबी लंबी इस तरीके से काट। और ये ले ली है मैंने बीन्स, बीन्स को भी मैंने बिल्कुल बारीक बारीक काट लिया। देखिए सब्जी मैं बिल्कुल बारीक बारीक ही काटती हूँ, क्योंकि बारीक बारीक जब हम सब्जियाँ काटते हैं तो उनका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। ये मैंने प्याज ले ली है, प्याज को मैंने पतली पतली लंबी लंबी काट लिया है। ये ले लिया मैंने टमाटर, टमाटर को मैंने छोटे छोटे पीस में काट लिया है। और दो ले ली मैंने हरी मिर्च, हरी मिर्च को भी मैंने इसी में काट लिया है। ये मैंने दो गाजर ली हैं, गाजर को भी मैंने बिल्कुल बारीक बारीक काट लिया है। आप चाहें तो घिसकर भी बना सकते हैं, लेकिन सब्जियों को जब इस तरीके से आप काटेंगे तो उनका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। ये मैंने स्वीट कॉर्न ले ली है, इनको मैंने स्टीम कर लिया है। और थोड़ी सी ले ली है मैंने मूंगफली की गिरी, इनको मैंने घी में पहले ही भून कर रख लिया है। तो ये अब मेरी सारी सब्जियाँ और सारा सामान तैयार है। और ये ले लिया मैंने राई और करी पत्ता। राई और करी पत्ते का टेस्ट बहुत अच्छा आता है इडली फ्राई करने में। अब मैंने लोहे की कढ़ाई ले ली है और इसमें चढ़ा लूँगी थोड़ा सा सरसों का तेल। सरसों के तेल को गर्म होने के बाद सबसे पहले डाल दूँगी इसमें राई और करी पत्ता। राई को चटकने के बाद इसमें डाल दूँगी सबसे पहले अपनी प्याज। दो मिनट तक प्याज को चलाने के बाद इसमें डाल देंगे हम अपने मसाले। मसाले में सबसे पहले डाल, डाल दिया है नमक, उसके बाद थोड़ी सी हल्दी, हल्दी थोड़ी सी ही डालनी है। उसके बाद डाल दिया है मैंने धनिया पाउडर, थोड़ी सी हींग। बस मैंने यही मसाले डाले हैं, एक्स्ट्रा मसाले मैं कुछ नहीं डालती हूँ। तो इन्हीं मसालों का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। देखिए इडली का ब्रेकफास्ट बहुत ही लाइट और बहुत ही हेल्दी होता है। ये डाल दिया मैंने बीन्स। देखिए बीन्स को पकने में थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगता है, इसलिए सबसे पहले मैंने अपनी बीन्स डाली है। बीन्स डालने के बाद गाजर डालूंगी, क्योंकि बीन्स और गाजर थोड़े से टाइम लेते हैं पकने में, इसीलिए सबसे पहले दोनों को अच्छे से भून लेंगे। उसके बाद हम बाकी की सब्जियां अपनी ऐड करेंगे। अभी देखिए हल्की सी ये भुन गई हैं, तो उसके बाद हम अपना टमाटर ऐड कर देंगे। तो इसके बाद डाल देंगे हम अपनी पत्ता गोभी। पत्ता गोभी को मिक्स करने के बाद, पत्ता गोभी डालने के बाद डाल देंगे हम अपनी शिमला मिर्च। और अब इन्हें अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर देंगे।
देखिए कितनी सुंदर लग रही हैं सब्जियाँ, जितनी ये सुंदर लग रही हैं देखने में उतनी ये हेल्दी हैं और खाने में भी उतना ही टेस्ट आता है। देखिए बच्चे सब्जियाँ नहीं खाते हैं तो उन्हें सब्जियाँ खिलाने के लिए अलग अलग तरीके इस्तेमाल करने पड़ते हैं। तो जब आप इस तरीके से बच्चों को अलग अलग तरीके से रेसिपीज़ बनाकर खिलाएंगे तो वो सब्जियाँ खानी स्टार्ट कर देंगे और सब्जियाँ हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छी होती हैं। हरी सब्जियाँ तो बच्चों को ज़रूर ही खानी चाहिए। अभी मिक्स हो गए तो इसके बाद डाल देंगे हम अपने स्वीट कॉर्न। स्वीट कॉर्न बच्चों को बहुत ही पसंद आते हैं और जब शायद आप इडली में स्वीट कॉर्न यूज करेंगे तो बच्चे इडली बहुत ही शौक से खाएंगे। गैस को मीडियम रखना है और इसी तरीके से चलाते हुए अपनी सब्जियों को भून लेना है। देखिए हल्की सी पका लेना है इनको, इन्हें ढकना नहीं है क्योंकि पत्ता गोभी और शिमला मिर्च का फ्लेवर हल्की से क्रिस्पी होने में ही आता है, तो सब्जियों को ज़्यादा नहीं पकाना है। पाँच से सात मिनट तक इसी तरीके से चलाते हुए इन्हें भून लेना है और उसके बाद इसमें ऐड कर देंगे हम अपनी इडली। अब इडली डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये ब्रेकफास्ट बहुत ही लाइट होता है, हेल्दी होता है और फटाफट से बन भी जाता है। इडली को पहले ही बनाकर रख लेते हैं हम, मैंने इडली पहले ही बनाकर रख ली थी और सब्जी को भी रात को काट कर रख लीजिए और सुबह जल्दबाजी में फटाफट से पाँच से सात मिनट में ये ब्रेकफास्ट हमारा रेडी हो जाता है। इसे आप चाहें तो बच्चों को लंच बॉक्स में भी दे सकती हैं और चाहें तो ब्रेकफास्ट में भी सर्व कर सकती हैं। सबसे लास्ट में इसमें डाल देंगे अपनी मूंगफली की गिरी और अच्छे से मिक्स करते हुए सर्व करने के लिए तैयार है हमारी इडली। खाने में बहुत टेस्टी लगती है, चाहे तो आप सॉस डालकर और चाहे तो हरी चटनी के साथ इसे सर्व कर सकते हैं। वैसे खाने में ये ऐसे भी अच्छी लगती है। तो अब गर्मा गर्म मेरी इडली तैयार है ब्रेकफास्ट के लिए। आप सभी को मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा और आप भी ट्राई कीजिए इडली इस तरीके से फ्राई करने का तरीका। तो आपको मेरा तरीका कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much. कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो नई रेसिपी।